हरे कृष्णा। भगवद गीता अध्ययन माला कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भगवद गीता केवल किसी एक धर्म समुदाय के लिए नहीं, अपितु समस्त मानव जाति को लाभान्वित करने वाला शास्त्र है। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण द्वारा उनके शिष्य एवं प्रिय मित्र अर्जुन को दिए गए इस ज्ञान से उनके सभी संशय दूर हुए, उसी प्रकार हम भी भगवद गीता का अध्ययन करके एवं उसकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतार कर अपना जीवन सफल बना सकते हैं। आइए श्रीमान Das Gadadhar Prabhu जी के साथ अध्ययन करें भगवद गीता का। हमारे प्रवक्ता श्रीमान Das Gadadhar Prabhu जी ने पुणे विश्वविद्यालय के सिंहगढ़ कॉलेज से सन 2005 में कंप्यूटर इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की एवं जानी मानी सॉफ्टवेयर कंपनीज जैसे ओरेकल व टाइटन टेक्नोलॉजीज़ में भी वे कार्य कर चुके हैं। वर्तमान में प्रभु जी भारतवर्ष के अनेक बड़े राज्यों में भगवद गीता का प्रचार कर रहे हैं एवं युवाओं हेतु सेमिनार भी लेते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं भगवद गीता अध्ययन माला श्रीमान Das Gadadhar Prabhu जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो आज हम पढ़ रहे हैं अध्याय एक श्लोक 21 एवं 22। तो जैसे हमने पहले भी बताया था कि पहले अध्याय को चार भागों में विभाजा जा सकता है, जिससे पढ़ने में बड़ी आसानी होती है। तो श्लोक क्रमांक 21 से 27, ये है जो सात श्लोक हैं, ये श्लोक भगवान की भक्तवत्सला भक्तवत्सलता को दर्शाते हैं। तो आज हम लोग 21 एवं 22 का अध्ययन करेंगे। अर्जुन उवाच सेनयोरुभयोर्मध्ये रथं स्थापय मेच्युत यावदेतान् निरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् कैर्मया स योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे। अर्जुन ने कहा, हे अच्युत, कृपा करके मेरा रथ दोनों सेनाओं के बीच ले चलें, जिससे मैं यहाँ उपस्थित युद्ध की अभिलाषा रखने वालों को और शस्त्रों की इस महान परीक्षा में जिनसे मुझे संघर्ष करना है उन्हें देख सकूं। तो यहाँ से एक इच्छा जो अर्जुन की है, ये इच्छा ही उनको एक द्वंद्व में फंसाएगा। इसी द्वंद्व का निवारण करने के लिए वो शरणागति लेंगे। भगवान की शरणागति स्वीकार करने के बाद भगवान उनको बोध करेंगे कर्म के बारे में, ज्ञान के बारे में, निष्काम कर्म के बारे में, ध्यान योग के बारे में, भक्ति योग के बारे में, जीवन के शैली के बारे में कि क्या जीवन का असली तथ्य है, क्या असली जीवन का रहस्य है, ये भगवान उनको <coughs> इसके आगे इस माध्यम से बताएंगे। तो यहाँ पे सेनयोर उभयोर मध्य अर्जुन बहुत ही व्याकुल हैं ये देखने के लिए कि अवस्थितान कौन दृढ़ रूप से मुझे खड़ा हुआ है और युद्ध कामान कौन यहाँ युद्ध के इच्छा से यहाँ आया हुआ है और कौन कौन है जो ये कौरवों के पक्ष में खड़े होके अधर्म का पक्ष ले रहे हैं। ये जानते हुए कि युधिष्ठिर राजा बनने बनने योग्य हैं, पांडवों ने कभी अन्याय नहीं किया, पांडवों ने कभी अधर्म नहीं किया और दुर्योधन ने ऐसा कोई कुकर्म नहीं हो जो नहीं किया हो। तो यहाँ पे सब जानते हुए भी अगर कोई दुर्योधन के पक्ष से खड़ा है तो मैं उनको देखना चाहता हूँ कौन कौन है। और भगवान भी चाहते थे कि तुम एक बार देख लो, उससे कम से कम जब बाण छोड़ोगे, तीर छोड़ोगे तो मन में दुख नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये कार्य तुम ज्ञानपूर्वक करना होगा। क्योंकि यहाँ तो भीष्म, द्रोण, महारथी जब खड़े हैं सामने, तो यो एक तो वो महान योद्धा है, उसमें कोई संशय नहीं है, और योद्धा से ज़्यादा संबंध होने के कारण, स्वयं का घर का संबंध होने के कारण भीष्म अपने दादा के संबंध थे, उनका उनसे युद्ध करना और एक परशुराम के शिष्य से युद्ध करना एक बहुत बड़ी गलती हो सकती है। लेकिन यहाँ पे भगवान चाहते थे कि जाओ एक बार देख लो, क्योंकि बड़े बड़े योद्धा भी कभी कभी धर्म अधर्म में भेद करना भूल जाते हैं, तो जाओ एक बार देख लो। फिर द्रोणाचार्य को भी, जो इतने बड़े भारद्वाज के शिष्य थे और इतने बड़े शिक्षक थे, जिन्होंने सभी कौरवों एवं पांडवों को ज्ञान दिया, वो भी आज युद्ध में खड़े हैं, उनको भी देख लो, अपने भाइयों को देख लो। इस भाव से भगवान भी रथ खींचने लगे। लेकिन इस श्लोक में एक बहुत महत्वपूर्ण शब्द आता है, वो शब्द यहाँ पे है अच्युत।
अच्युत का मतलब है वो जिनका पतन नहीं होता ऐसे। तो भगवान तो स्वयं भगवान है, तो पतन का तो सवाल ही नहीं आता, परंतु पतन उनका अपना नहीं है, तो पतन उनके शब्द का है कि भक्त के जो शब्द हैं वो गिरने नहीं देते। भक्त की वाणी को एक बार भक्त ने शब्द दे दिया या इच्छा कर दी तो उसको पूरा भगवान स्वयं कर देते हैं। अगर वो भक्त समर्थ ना भी हो, शक्तिशाली ना भी हो, तो भगवान स्वयं उसे मदद करते हैं। आप अपने जीवन में भी देखिएगा, अनेक बार अनुभव किया होगा कि आपने कुछ इच्छा किया है और अचानक से वो प्रकट हो जाता है, वो आपके सामने आ जाता है, वो व्यक्ति आपके सामने आ जाती है, या वो इच्छा जो आपने की थी वो पूरी हो जाती है। तो भगवान बड़े दयालु हैं, वो अपने भक्तों की इच्छा का भी ख्याल करते हैं, परंतु वो उतना ही देते हैं जितना उसके आध्यात्मिक जीवन के लिए ज़रूरी है। क्योंकि कभी-कभी ज़्यादा धन या संपत्ति देने से उसके मद और उसके अहंकार का बढ़ावा, बढ़ोतरी हो सकती है। ये सोच के भगवान भी कभी-कभी कुछ चीज़ें नहीं देते हैं। तो यहाँ अच्युत शब्द का बड़ा ही महत्व है, क्योंकि भगवान ने यहाँ पे अपने जीवन में ये दिखा दिया कि मैं मेरे खुद के वचन को तोड़ सकता हूँ, लेकिन मेरे भक्त के वचन को नहीं तोड़ सकता। एक बार महाभारत की ये घटना है, जब दसवें दिन, नौवें दिन के अंत में जब दुर्योधन को लगा कि कर्ण के पास शक्ति अस्त्र है, लेकिन वो भीष्म के सामने युद्ध नहीं कर पा रहा है और भीष्म जो है वो उनको मार नहीं रहे हैं, क्योंकि भीष्म नहीं चाह, भीष्म चाहते तो एक ही दिन में सारा समाप्त कर देते थे युद्ध, लेकिन भीष्म उनके अपने पांडवों पे अस्त्र नहीं उठा रहे हैं। तो दुर्योधन नाराज हो गए। दुर्योधन बोले कि आप हमारे सेनापति हैं, आप हमारे मुख्य हैं, आप जब चाहें तब इस युद्ध को समाप्त कर सकते हैं, आप क्यों नहीं कर रहे हैं? इसका मतलब आप पक्षपात कर रहे हैं। तो भीष्म गुस्सा हो गए, बोले तुम ऐसे बोल रहे हो, तो बोले ऐसा करो, कल मैं इन पांचों भाइयों को ख़त्म कर दूंगा और कल मैं पहले अर्जुन के ऊपर प्रहार करूंगा। अच्छा, एक भक्त का भाव देखिए, भीष्म जानते थे कि जिसके पक्ष में भगवान स्वयं हो उसे संसार में कोई परास्त नहीं कर सकता। ये तो दुर्योधन मूर्ख था या अल्प बुद्धि का व्यक्ति था जो ये समझ रहा था कि शक्ति से शक्तिमान को ख़त्म किया जा सकता है। तो दुर्योधन ने प्रयास किया और भीष्म ने वचन दिया कि कल या तो मैं रहूँगा या फिर अर्जुन रहेगा। हाँ, भीष्म ने प्रातः ही शंख फूकने के बाद अर्जुन से द्वंद्व का आह्वान करते हुए अर्जुन को अर्जुन से युद्ध करना प्रारंभ किया और इतने तेज गति से भीष्म प्रहार कर रहे थे कि कि भगवान नहीं होते उस रथ पे तो शायद ही अर्जुन वहीं समाप्त हो जाते। तो भगवान कृष्ण ने एक शब्द दिया था युद्ध से पहले दुर्योधन को कि मैं युद्ध नहीं करूंगा, मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा। लेकिन यहाँ पे अपने भक्त के रक्षण हेतु उन्होंने सीधा भगवान नीचे उतरे और नीचे एक पहिया था रथ का, उस पहिया को उठाया और जोर से भागने लगे, बोले भीष्म, और इतना जोर से किया तो भीष्म खुश हो गए और भीष्म ने अपना जो धनुष्य और तीर था वो छोड़ के खड़े हो गए, आलिंगन। ऐसा कहते हैं भीष्म जो है वो वीर्य भाव में भगवान के साथ आदान प्रदान करते हैं। भक्तों के अलग अलग भाव होते हैं आदान प्रदान करने के, जैसे शांत रस होता है तो शांत रस में जो भक्त होता है वो भगवान का केवल गुणगान एवं स्तुति में ही आनंद लेता है, अपने आप को बड़ा तुच्छ मानता है और भगवान की महानता को समझते हुए गुणगान करता है। दूसरा रस है दास्य रस। जो भक्त हैं वो अपने आप को भगवान का सेवक समझते हैं और भगवान को अपना मालिक समझते हुए सेवा भाव में रहते हैं। जैसे हनुमान जी, हनुमान जी एकदम दास्य भाव में रहते हैं हमेशा। और फिर उसके बाद है आ, साख्य रस। जो भक्त होता है वो अपने भगवान के साथ साख्य के रूप में सेवा करता है। जैसे कृष्ण के ग्वाल बाल जो थे वो भगवान से हंसी मजाक करते थे, भगवान को बोलते थे मुंह खोलो मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ, आंख बंद करो। आंख बंद करके मुंह खोलते थे भगवान आ, और उसमें डाल देते थे फूल <laughs> और हंसी मजाक करते थे। और भगवान कभी कभी ग्वाल बाल जो छाछ पीते थे और मुंह फूल जाता था तो भगवान उसको ऐसा मार के आ वो छाछ खुद पी जाते थे। तो ये ब्रह्मा जी भी देख के मोहित हो गए, बोले कैसे ये, अगर ये भगवान है तो ऐसे कैसे कर रहे हैं, किसी का जूठन खा रहे हैं तो कुछ कर रहे हैं। तो ब्रह्मा जी तक विमोहित हो गए। और उतना ही नहीं तो इंद्र ये भी एक बार फंस गए थे, समझ के साधारण बालक है। तो भगवान अपने भक्तों के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ये साख्य भाव है। उसके ऊपर होता है वात्सल्य भाव। वात्सल्य भाव में भग, भगवान के साथ एक माता या पिता का जैसा आदान प्रदान संबंध होता है, वो संबंध का आ, जो मौका है वो सेवा करने का, उस भाव में सेवा करने का मौका भगवान अपने भक्तों को देते हैं। जैसे माँ यशोदा है, माता रोहिणी है, देवकी है, तो भगवान को देवकी नंदन, यशोदा नंदन भी कहा जाता है। तो यहाँ पे वो भाव से कभी कभी आप देखेंगे दामोदर लीला में भगवान को माता यशोदा कान पकड़ के पकड़े बोलते चलो यहाँ पे, और बांध देती है। सोचिए भगवान को जिनको ये संसार नहीं बांध सकता, वो एक माँ के छड़ी से डर के, आंखों से रो के, आंखों से उनके आंसू आ रहे हैं और उसके काजल भी जो है वो आ, मिक्स होते हुए उसके साथ बह रहे हैं। वो दृश्य देखने लायक है।
कराम्बोज युग में न सातंक नेत्रम, कि कर से अपने वो आंसू तो बह रहे हैं और आंखों में एक आतंक है, माँ का आतंक। जैसे कोई आतंकवादी आए और आपको बोले कि हम मारेंगे और आखिरी सांस है आपका, तो जो आतंक बैठ जाएगा मन मन में या हृदय में, वो आतंक भगवान को हो गया। सोचिए, जो मत भयात वाती वतोयम, जिनके भय से भय भी डरता है वो माँ यशोदा से डरते हैं। तो यहाँ पे वात्सल्य भाव से जो है भगवान आदान प्रदान किए। और फिर उसके ऊपर होता है माधुर्य भाव, जहाँ भगवान एक रसिक रूप, प्रेमी के रूप में संबंध रखते हैं। अब कोई ये कह सकता है कि भगवान ऐसे कैसे कर सकते हैं किसी और की पत्नी। सच में कहा जाए तो ये सारा संसार भगवान का है, ये सभी जीव, ये सभी सृष्टि भगवान की रची हुई है, तो इसमें भगवान से भिन्न कुछ नहीं है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। इस विषय में हम लोग आ, कुछ अध्यायों में हम लोग चर्चा भी करेंगे। तो यहाँ पे जब भीष्म जो थे वो इन पांचों, ये पांच हो गए मुख्य रस और कुछ गौण रस हैं। तो जैसे सात और रस हैं वो गौण हैं, जैसे वीर्य रस। वीर्य रस में भक्त जो है वो भगवान के साथ युद्ध करने में और लड़ाई करने में आनंद लेते हैं। जैसे जय विजय ही शिशुपाल दंतवक्र बन जाते हैं, हिरण्यकशिपु हिरण्याक्ष बन जाते हैं, रावण एवं कुंभकर्ण बन जाते हैं। तो यही भीष्म जो है, अगर वो पांडवों के पक्ष में हो जाते तो दुर्योधन का पक्ष तो ऐसे ही फीका था, उसको तो दो मिनट में छोड़ के जाना पड़ता। धर्म की संस्थापा संस्थापना हेतु भगवान ने भीष्म को वहाँ कौरवों के पक्ष में रख दिया था। तो भीष्म के लिए तो बहुत बड़ी परीक्षा थी कि अधर्मी का संग देते हुए धर्म की स्थापना करना। तो यहाँ पे भीष्म ने बोला आओ, और ऐसा हाथ ऊपर किया। लेकिन अर्जुन भी भक्त थे। देखिए तीन, दो भक्त और भगवान के बीच का मोह देखिए। यहाँ अर्जुन भागे और सीधा भगवान के चरणों को पकड़े, बोला नहीं आप नहीं जा सकते, मत करिए कुछ, छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए। तो बोले नहीं आज इनको मैं समाप्त कर दूंगा। <laughs> तो ये एक भाव है जहाँ भगवान ने खुद वचन दिया था कि मैं युद्ध नहीं करूंगा और उन्होंने खुद ही शस्त्र उठा लिया। अच्छा, देखा जाए तो इसमें एक दो काम हो गए। एक तो अर्जुन की रक्षा हो गई, दूसरा भीष्म ने भी तो शब्द दिया था कि मैं इतना युद्ध करूंगा कि कृष्ण को शस्त्र उठाना ही पड़ेगा। तो अगर भगवान शस्त्र नहीं उठाते तो भीष्म का शब्द जो है वो पतन हो जाता। इसलिए यहाँ पे स्वयं भगवान बोले कि अरे ये तो मुझे द्वंद्व में गिरा दिया, तो अब मुझे अब एक ही मार्ग शेष बचा हुआ है, वो मतलब कि मैं इनसे मेरा ही शब्द गिरा दूं कि मैं मेरा जो वचन है कि मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा, इसका त्याग करना होगा और मुझे जो है शस्त्र उठाना होगा। तो भगवान बड़े भक्त वत्सल हैं, प्रेम करते हैं। वो कहते हैं ना, दुर्योधन का भोग न भायो, रूखो साग विदुर घर खायो, ऐसे प्रेम पुजारी राधे श्याम श्याम श्याम। हाँ, भगवान ऐसे हैं कि दुर्योधन ने जब भगवान को छप्पन भोग खिलाया था, जब वो प्रस्ताव लेके गए थे पांच गांवों का, इंद्रप्रस्थ का, और जब उन्होंने किया कि देखो ऐसा है, कुछ नहीं तो पांच गांव दे दो, ये भाव से जब गए थे तो वहाँ उनके लिए पूरा महल में छप्पन भोग एकदम सज्ज करके तैयार करके रखा गया था। और क्या हुआ, भगवान खुद बोले कि नहीं ऐसा है, मैं खा के आया हूँ। और होता है ना जैसे कहीं के मन नहीं लगता आदमी का तो वो नहीं जाता है। जैसे हम लोग को, आपको कोई खाने पे बुला ले, अंदर में ईर्ष्या रखा है, अंदर में दुष्ट भाव है, तो वहाँ अगर वो छप्पन पकवान या पिज़्ज़ा पास्ता भी दे दे तो आप दो बार सोचिएगा कि नहीं खाना है, मन नहीं मानेगा। क्योंकि मन को भले ही अभिमान एक होता है, सम्मान होता है, वो पूरा ना हो तो वो कहीं ना कहीं वो इंद्रियां भी जो हैं वो आनंद नहीं ले पाएंगी। जैसे हाथ में कोई आपको हज़ार रुपये दे दे और ऊपर से बंदूक से बोल दे कि तो आपको गोली से मार देंगे, तो वो वो आप हाथ में पैसे पैसा रख के भी आपको आनंद नहीं आएगा। या कोई आपको मिठाई दे दे रसगुल्ला, तो बोले खाइए, और खाने से बोले बोले रुकिए एक बात बताना भूल गए, बोले क्या, बोले आपकी माँ की मौत हो गई है। तो मन ऐसा चीज़ है कि वो इंद्रियों से परे है। ये तीसरे अध्याय में आएगा कि इन मन जो है वो इंद्रियों से परे होने के कारण अगर मन में कोई ऐसी बात चली जाए तो इंद्रिय शिथिल हो जाती हैं। और यहाँ तो भगवान स्वयं सच्चिदानंद विग्रह हैं, वो सब जानते हैं। वो खुद ये सोच रहे हैं कि ये कैसा दुष्ट व्यक्ति है कि मुझे प्रसन्न करना चाहता है लेकिन मेरे भक्तों को प्रसन्न नहीं करना चाहता। और भगवान बहुत ही आ, अपने भक्तों के प्रति बहुत ही प्रेम करते हैं और उनको उन्हें कोई प्रेम करे और उनके भक्तों को कोई प्रेम ना करे तो ये भगवान को कदापि पसंद नहीं है। एक आचार्य थे, उनका नाम है कांचीपूर्ण। आप अगर दक्षिण भारत जाएंगे तो तिरुपति से तीन घंटा आगे दक्षिण की ओर कांचीपुरम करके एक तीर्थ क्षेत्र है। तो वहाँ भगवान विष्णु वरदराज स्वामी के रूप में प्रकट हैं। तो वरदराज स्वामी ब्रह्मा जी के उत्पत्ति के समय से आए हुए हैं, अग्नि से प्रकट हुए हैं, इसलिए उनको हमेशा चंदन एवं पानी से अभिषेक किया जाता है और उनको चामर दिया जाता है। और उनके एक हाथ में लिखा है माँ शुचा, जो गीता में एक श्लोक आता है अठारहवें अध्याय में, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। भगवान कहते हैं सर्वधर्मान परित्यज्य, आप सारे धर्म, धर्म मतलब हिंदू मुस्लिम धर्म नहीं, मनोधर्म, शारीरिक धर्म, आपका जो कर्तव्य धर्म है, ये सब छोड़ दो। जब तुम मेरी शरण में आओ तो इसको बाहर रख दो। जैसे चप, मंदिर के बाहर हम लोग चप्पल रख देते हैं, तो अपने अहंकार को, अपने ममत्व को बाहर रखो और यहाँ एक सेवक के रूप में अंदर आओ।
तो यहाँ पे वो कहते हैं माँ शुचा कि सर्वधर्मान परित्यज्य, सारे धर्मों का त्याग कर दो। माम एकम शरणम व्रज, कि मैं मुझे एक के शरण में आ जाओ। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो, मैं तुम्हारे सारे पापों को माफ कर दूंगा। और माँ शुचा, ये तुम चिंता मत करो कि, कि ऐसा सोचो मत कि मैं करूंगा नहीं करूंगा, नहीं, तुम चिंता मत करो। तो वरदराज स्वामी के हाथ में लिखा हुआ है माँ शुचा, उनका नाम ही वरद राज है, वर देने वाले, वर प्रदान करने वाले। श्रीवल्लभेति वरदेति दया परेति भक्त प्रियेति भवलुंठन कोविदेति नाथेति नागशयनेति जगन्निवासेति आलापिनम प्रतिदिनम कुरु मां मुकुंद। मुकुंद माला स्तोत्र में कुलशेखर लिखते हैं कि भगवान आप श्री के वल्लभ हैं, आप ही दया पर हैं, आप ही वर देती, आप वर देते हैं, आप अपने भक्तों पे अनुकंपा करके उनका कल्याण के हेतु वर देते हैं। तो यहाँ पे वरदराज उनका अनंत काल से सेवा होते आ रहा है। तो श्रीपाद रामानुजाचार्य के गुरु थे, उनका नाम था कांचीपूर्ण। श्रीपाद रामानुजाचार्य के छह गुरु हुए, उनमें से एक थे कांचीपूर्ण, जो बाह्य रूप से एक शूद्र के घर में उनका जन्म हुआ था। वैष्णवों के लिए शूद्र, ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय यह सब केवल कार्यान्वित होने का पद्धति है। वैष्णवों के लिए सभी समान होते हैं, क्योंकि भगवान के लिए सभी अति प्रिय होते हैं। जैसे माँ के लिए छोटा बच्चा प्रेम, जितना प्रेम छोटे बच्चे के लिए होता है उतना ही बड़े के लिए होता है, उतने ही अनपढ़ अनपढ़ बच्चे के लिए होता है, उतने ही पढ़े लिखे बच्चे के लिए होता है। तो माँ भेद नहीं करती, माँ उतना ही प्रेम करती है। वैसे भगवान के नज़र में ये नहीं है कि कोई कॉलेज का टॉपर है तो भगवान के लिए अति प्रिय है, या कोई फेल हो गया तो वो उसको भगवान उसके ऊपर कहर आ जाएगा। कई लोग ये धार्मिक भावना रखते हैं, वो कहते हैं कि सिर्फ ऊपर वाले ने केवल इसके ऊपर प्यार किया है, बाकी लोग जहन्नुम में चले जाएंगे या सदा के लिए नरक में वास करेंगे। ऐसा नहीं है। भगवान नरक में वास करने के बाद भी उसको उठाने का ताकत रखते हैं और उसका उद्धार करने का ताकत रखते हैं। वरना वो फिर भगवान जो जिनको अति प्रिय करुणामयी कहा गया है, वो करुणामयी कैसे होंगे? या किसी को रहीम कहा गया है, रहम करने वाले, वो रहम कैसे करेंगे अगर वो केवल नरक में डाल देंगे तो। तो ये सिद्धांत की भ्रांत धारणाएं हैं, लेकिन भगवान बहुत ही दयालु हैं। तो यहाँ पे वरदराज स्वामी का सेवा करने के लिए कांचीपूर्ण जो थे वहाँ सेवा करते थे। कांचीपूर्ण सेवा करते थे, चंदन लगाते थे, स्नान कराते थे, और उनको एक भगवान से इतना स्नेह था कि भगवान उनसे विग्रह रूप में बात भी करते थे। और ये भी भगवान से बात करते थे कि आज आपने क्या लीलाएं की, कुछ बताइए, तो भगवान बात करते थे। एक बार गांव के लोग आए जो रोज चंदन घिस के देते थे, पानी ला के देते थे, चामर सब ये साफ साफ मंदिर साफ सफाई करके देते थे। तो उन्होंने कांचीपूर्ण को पूछा कि हमने सुना है भगवान से बात करते हैं। बोले हाँ। तो बोले ऐसा करिए, एक बार केवल भगवान को ये पूछ लीजिए कि क्या हम इतना सेवा कर रहे हैं, क्या हम वैकुंठ जाएंगे, क्या हमारा वैकुंठ में वास होगा?
तो बोले क्यों नहीं पूछूंगा। दूसरे दिन गए भगवान को, बोले भगवान एक सवाल है। बोले बोलो, तुम तो रोज पूछते हो, आज इतना सवाल के लिए खास क्या है? तो बोले कुछ भक्त पूछ रहे थे कि क्या उनका वैकुंठ में वास होगा, क्या फिर वो ऐसे ही नरक में चले जाएंगे या फिर ऐसे ही कर्मों के चक्कर में फंसे रहेंगे। तो भगवान ने जवाब दिया, कांचीपूर्ण जाके उनको कहो कि जो भी व्यक्ति यहाँ चंदन ला रहा है, यहाँ पानी ला रहा है, यहाँ पे मंदिर साफ कर रहा है, यहाँ फूलों का हार बना रहा है, किसी भी प्रकार से निम्न से लेके उच्च सेवा कर रहा है, वो सब इसी जन्म के बाद मुक्त होके मेरे धाम वैकुंठ में आएंगे। तो ये जब गांव वालों को पता चला तो सबने जोश जोशों में उत्सव मनाया, प्रसाद बांटा गया, दान दिया गया, एकदम खुश हो गए सब कि चलो हम लोग मुक्त हो गए, आप कोई चिंता का बात ही नहीं है। फिर क्या हुआ, एक ही व्यक्ति फिर भी नाराज था। कौन? तो कांचीपूर्ण स्वयं। कांचीपूर्ण सोचे कि सब तो चले जाएंगे, मेरा क्या होगा। तो उन्होंने भी भगवान को पूछा, भगवान एक और सवाल। बोले पूछो। बोले भगवान ये सब तो धाम चले जाएंगे, लेकिन मेरे बारे में तो आपने कुछ नहीं बताया। बोले कांचीपूर्ण तुम कुछ बोलो भी मत, तुम्हारा कोई एक लाख जन्म भी हो जाए तो भी मैं तुम्हें वैकुंठ में लूंगा, इसका कोई गारंटी मैं नहीं दे सकता। तो बोले ऐसे कैसे, मैं तो आपका रोज सेवा करता हूँ और ये भक्त तो कभी कभार आके सेवा करते हैं। तो बोले जो कहता है कि वो मेरे भक्तों का भक्त है वो मेरा भक्त है, और जो मेरा कहता है मेरा भक्त है वो मेरा भक्त नहीं है। क्योंकि तुम मेरी सीधी सेवा करते हो तो मैं मैं तुम्हें बाध्य नहीं हूँ ले जाने के लिए वैकुंठ में, लेकिन जो तुम्हारी सेवा कर रहे हैं, तुम्हें मदद कर रहे हैं, तो वो भले ही अपने सेवा में गलती करे, लेकिन मैं उनको बाध्य हूँ उनको सेवा उनको सेवा करने के लिए। तो कांचीपुरम बोले ऐसा ऐसा मतलब आपको भक्तों की सेवा प्रिय है अपने से ज़्यादा, तो ऐसा करिए ये लीजिए चामर, ये लीजिए चंदन, आप ही लगाइए, हम चल दिए। तो कांचीपूर्ण चले गए एक दूसरे आचार्य महापूर्ण के घर पे और वहाँ पे सेवा किए। तो महापूर्ण पकड़ लिए, बोले ये क्या है, आप ऐसे कैसे कर सकते हैं? तब उन्होंने समझाया, बोले ठीक है ठीक है, चलो वापस सेवा आप करो। तो यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि भगवान खुद कहते हैं अहम भक्त पराधीन, कि मैं भक्तों के पराधीन हूँ। क्यों? क्योंकि बाकी जो लोग आते हैं वो धन मांगते हैं तो भगवान बोलते हैं ले लो, क्योंकि धन मिल भी जाएगा तो कोई छीन लेगा। जैसे लोग कौन बनेगा करोड़पति खेलते हैं तो किसी को एक करोड़ मिलता है, हाँ, कभी कोई सात करोड़ भी जीत सकता है। तो ये कोई करोड़ों जीत भी लेगा तो एक तो उसमें तीस परसेंट सरकार टैक्स काट लेगी, फिर उससे आपको एक सामान खरीदोगे तो अठारह परसेंट जी एस टी काट लेगी। <laughs> आप जो भी करिएगा तो सरकार, फिर रिश्तेदार रिश्तेदार भी दोस्ती करने लगेंगे, गांव वाले दोस्ती करने लगेंगे, क्योंकि आप पैसा कमा के लाए हैं।
आपके पास पैसा है तो लोग आपसे प्रेम भी दिखाएंगे, जताएंगे, लेकिन असली प्रेम है कि नहीं वो केवल वो आप और भगवान जानते हैं और वो व्यक्ति जानता है। तो यहाँ पे जब धन आ जाए तो कोई भी नज़दीक आता है तो भगवान बोलते हैं एक काम करो, धन लो और निकल जाओ, या तुमको क्या चाहिए, पुत्र चाहिए, ले लो जाओ। तो पुत्र होना या धन प्राप्त होना या फिर ऐश्वर्य प्राप्त होना, बंगला प्राप्त होना, गाड़ी प्राप्त होना, ये सब सुख का कारण नहीं है। तो भगवान सोचते हैं हाँ ये सब ले लो, लेकिन भक्ति मत मांगना, क्योंकि भक्ति मांगोगे तो तुम्हारे दरवाजे पे मुझे खड़ा होना पड़ेगा। जैसे बलि महाराज इतने बड़े भक्त थे कि भगवान उनको नरक में वास दिया, सूतल में, तो खुद भी पहुंच गए द्वारपाल के रूप में। तो ये समझना बहुत जरूरी है कि भगवान को भक्ति से जीतना है। जो यहाँ पे भगवान स्वयं, ये दृश्य सोचे कितना मनोरम्य है कि भगवान स्वयं रथ चला के आगे ले जा रहे हैं और यहाँ पे अर्जुन जो उनका भक्त है वो मालिक के रूप में है और भगवान सेवक के रूप में खड़े हैं। तो हम लोग अगले श्लोक में देखेंगे कि कैसे अर्जुन हताश हो रहा है और ज्यों ज्यों उन, उनका रथ आगे बढ़ रहा है उनकी जो शक्ति है वो क्षीण होते जा रही है, दुर्बल होते जा रहे हैं। तो हम लोग वापस आएंगे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।